नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 10 और संस्कृत की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं रेणु भट्ट, आप सभी का स्वागत, आप सभी का अभिनंदन। और संस्कृत की ये कक्षा हम लेकर आए हैं दसवीं के विद्यार्थियों के लिए और आज हमारे पास जो शीर्षक है वो बहुत ही रोचक है, बहुत ही दिलचस्प है। आज हम बात करेंगे एक कहानी पर जिसका शीर्षक है विचित्र साक्षी। कौन है साक्षी, क्या किया उसने ऐसा जिसकी वजह से वो विचित्र है या उसे कहा जा रहा है, आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं डॉक्टर संगीता शर्मा, आप फैकल्टी ऑफ संस्कृत हैं जामिया मिलिया इस्लामिया नई दिल्ली से। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
और बच्चों, आपके मन में कोई भी शीर्ष वो आए, सवाल आए और प्रश्न आए या कुछ जानना चाहते हैं इस अध्याय के बारे में और बातें जानना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे विभिन्न माध्यमों से। आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें ईमेल कर सकते हैं। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. आप अपना feedback हम तक पहुंचाएंगे तो भी हमें बहुत अच्छा लगेगा कि आपको ये सत्र कैसा लगा। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी विशेषज्ञ के पास और उनसे जानना चाहेंगे हम कि साक्षी कौन है और उन्होंने ऐसा क्या किया मैम जो वो विचित्र कहला रही हैं।
हाँ तो सबसे पहले सारे सभी बच्चों का, अभिभावकों का और अध्यापकों का जो भी इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और देखेंगे, उन सभी का स्वागत है यहाँ पर।
जी।
और ये जो पाठ है जिसका शीर्षक है विचित्र साक्षी, सबसे पहले तो विचित्र तो हम जानते ही हैं, मतलब बड़ा अजीब सा, कुछ खास सा, है ना। साक्षी मतलब कि जिसने साक्षात्कार किया हो, जिसको हम बोलते हैं वो मुख्य गवाह, जो जो हम कानूनी भाषा में जिस शब्द को सुनते हैं। तो गवाह तो हमको दिखते ही रहते हैं, मिलते ही रहते हैं। जैसे कि आप स्कूल में कभी कुछ गड़बड़ करते हैं तो आपको कोई दोस्त देख लेता है तो मैंने देखा ऐसा करते हुए मैम इसको ऐसा करके वो गवाह बन जाता है।
हम्म।
पर ये वाला जो गवाह है ना, ये पता नहीं होता है उन लोगों को कि ये गवाह उन्हें देख रहा है। तो इस कहानी की शुरुआत करते हैं क्योंकि हमारे पास समय जो है आज कम है और पाठ बड़ा है। तो चलिए पाठ में सीधे जाते हैं और आप स्क्रीन पर देखें, ये पाठ की शुरुआत जो है उसमें लिखा गया है कि अयं पाठः ओम प्रकाश ठक्कर विरचितायाः कथायाः संपादितः अंशः अस्ति। इयं कथा बंग साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा न्यायाधीश रूपेण प्रदत्त निर्णयो उपरि आधारिता अस्ति। मैं मानती हूँ कि दसवीं क्लास के बच्चों को इतनी इस, इस संस्कृत को वो सरलता से समझ पा रहे होंगे। अयम पाठः, यह पाठ जो है वो ओम प्रकाश ठक्कर जो हैं उनकी कोई कथा है, उसका कोई अंश है। और इस कथा में क्या है कि जो बंगाल के जो बहुत ही प्रसिद्ध साहित्यकार हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, इनके द्वारा न्यायाधीश के रूप में कोई निर्णय दिया गया, उस निर्णय पर यह कथा आधारित है। न्यायकर्तारः सत्य असत्य निर्णयार्थम यदा कदा तादृशीनां युक्तीनां प्रयोगं कुर्वन्ति। जो न्यायकर्तारः मतलब जो न्याय करने वाले होते हैं, वो सत्य और असत्य दोनों के निर्णय के लिए यदा कदा, कभी-कभी ऐसा कभी-कभी वैसा, तादृशीनां युक्तीनां प्रयोगं कुर्वन्ति। कैसी युक्तियों का प्रयोग करते हैं? या भी प्रमाणम बिना, जो कि प्रमाण के बिना भी न्याय स्यात्, मतलब ऐसी युक्तियों का प्रयोग करते हैं जिनमें प्रमाण के बिना भी न्याय हो जाए। अस्याम कथायाम अपि न्यायाधीशेन तथैव मार्गः आचरितः। अस्याम कथायाम, देखिए कथा जो है वो स्त्रीलिंग का शब्द है, इसीलिए अस्याम शब्द का प्रयोग हुआ। तो अस्याम इस कथा में सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग है, इस कथा में कथायाम में भी सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग है। और आप देख रहे होंगे कथायाम में म हलंत था और अपि का अ पूरा था, इसीलिए इसको साथ में कर दिया गया। ऐसे बहुत सारे प्रयोग इसको आ, आपको इस पाठ में देखने को मिलते हैं। तो अब न्यायाधीश ने बिना प्रमाण के कैसे न्याय दे दिया, उसको इस कथा में हमें पढ़ना है। कश्चन निर्धनो जनः भूरि परिश्रम्य किंचित वित्तम उपार उपार्जितवान। कोई निर्धन है, कोई निर्धन व्यक्ति है, कश्चन निर्धनो जन, कोई बड़ा गरीब सा आदमी है, वो भूरी परिश्रम बहुत परिश्रम करके, परिश्रम में आप देखेंगे तो श्रम धातु परिउपसर्ग और ल्यप प्रत्यय आपको दिखाई देता है जो करके के अर्थ में होता है। यहीं पर अगर यहाँ पर उपसर्ग परि ना होता बच्चों तो यहाँ पर त्वा प्रत्यय आता है ना, तो क्योंकि उपसर्ग लग गया इसीलिए प्रत्यय जो है वो ल्यप आ गया। फिर क्या कहते हैं, किंचित वित्तम, थोड़ा सा पैसा उसने उपार्जित उपार्जितवान, उसने थोड़ा सा पैसा कमाया बहुत मेहनत करके। तेन वित्तेन, उस उस वित्त से स्वपुत्रम, अपने पुत्र को, एकस्मिन महाविद्यालये, एकस्मिन और महाविद्यालय, सप्तमी विभक्ति महाविद्यालय में है, इसीलिए जो एक शब्द है उसमें भी सप्तमी विभक्ति लग गई। तो एकस्मिन महाविद्यालय, एक महाविद्यालय में क्या करते हैं, प्रवेशम, प्रवेश दापयितुम सफलो जातः, उसको प्रवेश दिलाने में सफल हो जाता है। फिर कहते हैं तत्तनयः, तनय मतलब पुत्र, तत्तनय वो जो पुत्र है वो तत्रैव छात्रावासे निवसन, उसी छात्रा छात्रावास में निवास करते हुए, क्षत्रिय प्रत्यय का प्रयोग, निवसन, अध्ययने संलग्नः समभूतः, पढ़ने में लग गया। एकदा, एक बार क्या होता है, स पिता तनुजस्य रुग्णतायाम रुग्णताम आकर्ण्य व्याकुलो जाता। वो बड़ा परेशान हो गया ये सुनकर कि उसके पिता जो हैं वो बड़े ही लंबे टाइम से बीमार चल रहे हैं।
फिर क्या हुआ, जब भाई आप, हमको पता लगता है कि हमारे पिता या हमारा परिवार में किसी को कोई जो हमारा प्रिय है वो बीमार हो गया, तो हम क्या सोचते हैं कि चलिए उसको देख आते हैं, मिल आते हैं, है ना रेनू जी, यही होता है ना।
हम्म। हम्म।
तो इसको भी यही इच्छा हुई कि मैं जाऊँ और देख कर आऊँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक समस्या थी, ये था बहुत गरीब घर से, तो ये खुद भी बहुत गरीब था।
ओके। हाँ हाँ। हम्म।
तो जब बहुत, और हमारे देश में हर किस्म के बच्चे हैं, ऐसे भी बच्चे हैं जो बहुत पैसे, जिनके माता पिता के पास बहुत धन है, और ऐसे भी बच्चे हैं जिन जो बहुत ज़्यादा धनी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे बच्चे जो कि अपने घर से स्कूल या कॉलेज जाने के लिए बस का किराया भी नहीं अफोर्ड कर पाते हैं, इसीलिए वो डीटीसी की बस में, यहाँ दिल्ली में तो पास बनते हैं, स्टूडेंट पास बनते हैं, सरकार के द्वारा विद्यार्थियों को सहायता दी जाती है।
अफोर्ड कर सकते हैं। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ऐसी स्थिति मेरे साथ भी थी जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी।
हम्म हम्म।
मेरे पिताजी बीस रुपये ही दिया करते थे।
हम्म।
एक बार बच्चों बस ख़राब हो गई और वो बस का किराया लग गया, तब मुझे पैदल जाना पड़ा था कॉलेज, बहुत लंबा रास्ता।
हम्म।
इसके साथ भी ऐसा ही कुछ होता है। चलिए आइए स्क्रीन पे फिर से देखते हैं कि इसके साथ क्या होता है।
जी।
तो फिर होता क्या है कि सह व्याकुल हो जाता है, बहुत व्याकुल हो जाता है पिता की बीमारी को सुन के। पुत्रम द्रष्टुम च प्रस्थित, वह जो पुत्र है ना वो देखने के लिए, पिता को देखने के लिए निकल जाता है। द्रष्टुम तुमुन प्रत्यय है के लिए के अर्थ में, तो द्रष्टुम च प्रस्थित निकल गया। उसके बाद क्या होता है, परम अर्थ आकर्षेन, पैसे की कमी से, परम अर्थ मतलब पैसा, आकर्षेन मतलब कमी से पीड़ितः सह बसयानम विहाय पदातिरेव प्राचलत। वो पैरों से ही चलना उसने शुरू कर दिया बस को छोड़कर। भाई जब उसके पास पैसा नहीं है और उसको एक जगह पहुंचना है तो उसको ये करना लाजमी था। तो आगे क्या होता है, पदातिक्रमेण संचलन सायं समये अपि असो गंतव्यात् दूरे आसीत।
हम्म।
अब पैदल चलने के लिए जब उसने चलना शुरू करा तो वो शाम के समय में ये जो गंतव्य था, शाम हो गई है, अब जो ये जो गंतव्य था जहाँ उसको पहुंचना था वो क्या था, दूरे आसीत, वो बहुत दूर था। निशांधकारे प्रसृते विजने प्रदेशे पदयात्रा न शुभा वहा, शुभ नहीं होती है। क्या नहीं शुभ होती है? पदयात्रा। पदयात्रा न शुभा वहा, पदयात्रा शुभ नहीं होती। कब नहीं होती है भैया? तो कहते हैं विजन प्रदेश है, जो निर्जन देश होता है जहाँ पर लोग ना चल रहे हों। और ऐसी स्थिति कब, कौन सा निर्जन प्रदेश? तो कहते हैं निशांधकारे, जब अंधेरा हो रखा हो तब ऐसी जगह पे अकेले रास्तों पे नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
हमारे बच्चे भी इस चीज़ को ध्यान रखें कि जब कभी रात हो जाती है, जब कभी सूरज ढल जाता है, तो वो भी निर्जन स्थान से आने जाने से बचे। आगे क्या होता है फिर, एवं विचार्य स पार्श्व स्थिते ग्रामे रात्रि निवासं कर्तुं कंचित गृहस्थम उपागतः। देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको दोबारा तुमन प्रत्यय का प्रयोग दिख गया हो गया, दिख गया होगा कर्तुम में करने के लिए। एवं इस प्रकार विचार्य सोच कर, है ना, इस प्रकार से सोच कर स वह, वह कौन, वो जो लड़का है वह, पार्श्व स्थिते, पार्श्व मतलब पास में, स्थिते मतलब स्थित, पास में स्थित ग्रामे, पास में जो गांव था उसमें, में जब आ गया तो सप्तमी विभक्ति।
हम्म।
वहां पर क्या करता है, रात्रि निवासम, रात में रुकने के लिए क्या करता है वो, किसी गृहस्थ, जो गृहस्थ मतलब जो पति पत्नी रहते हैं उनके पास जाता है कि भाई मैं रात में आपके यहाँ रुक सकता हूँ। करुणा परो गृही तस्मै आश्रम प्रायच्छत। वो जो गृही होते थे, गृहस्थ, गृहस्थ लोग जो थे पति पत्नी, वो बड़े करुणाशील थे। आज की डेट में अगर हम किसी के यहाँ रात में जाएं, हैं रेनू जी, और कहें कि घर बड़ा दूर है, रात में रुक जाने दीजिए, इज इट पॉसिबल?
जी। हम्म। मुझे नहीं लगता मैम कि इस समय में ये पॉसिबल है।
हाँ हाँ, और मुझे लगता है कि अगर कोई कहेगा कि कोई कितनी भी समस्या बता दे, मुझे नहीं लगता है कि हम बोलेंगे कि रुक जाओ।
जी। हम्म। हम्म। जी।
बड़ा कठिन समय है आजकल, इसीलिए बच्चे तो खास तौर पे ध्यान रखें कि जब तक आप,
हम्म। हम्म। और मैम मुझे लगता है क्योंकि बड़े भी यही कहते हैं कि अजनबियों से दूर रहो और जितनी चीज़ें और घटनाएं होती हैं तो उस हिसाब से तो ये पॉसिबल नहीं लगता मैम।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पर ये शायद उस समय की कहानी है, उस ज़माने की कहानी है जहाँ पर लोग सरल हुआ करते थे और लोग हर वक्त हर किसी को कोई लूटने के लिए नहीं चला करता था, लोग विश्वास करते थे, लोगों में ईमानदारी हुआ करती थी।
हम्म। हम्म। विश्वास करते थे एक दूसरे पर। हम्म।
ये शायद उस समय के टाइम फ्रेम में लिखी गई कहानी है, इसीलिए वो गृहस्थ उस लड़के को, खासतौर पर लड़कों को तो वैसे ही ना कोई रखे, लेकिन वो तैयार हो जाते हैं उस पर करुणा कर कर।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये, लेकिन अब हम क्या सीख सकते हैं इस जनरेशन के बच्चे, जो हमारे बच्चे देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, वो ये सीख सकते हैं कि पहली चीज़ तो इस तरीके की स्थिति में फंसिए ही मत, शाम को किसी निर्जन स्थान पे जाइए ही मत।
हम्म। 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 जाइए मत।
जब तक आप बच्चे हैं तब तक अपने अभिभावक के साथ ही रहना ज़्यादा उचित रहेगा।
हम्म।
जब आप बड़े हो जाएं, जब आप एकदम वोट देने से भी बड़े, थोड़े और बड़े समझदार हो जाएं, तब भी आप रात की यात्रा से जब तक जहाँ तक हो सके आप बचें, वो आपके, आपके उसके लिए हितकर होगा। क्योंकि देखिए ये नहीं बचा और इसके साथ क्या हुआ, यही इस पार्ट में हम आगे देखते हैं। तो क्या हुआ, तो करुणा परो गृही तस्मै आश्रम आश्रयम प्रायच्छत। तो जो करुणा में भरे हुए जो गृहस्थ थे उन लोगों ने तस्मै उसके लिए, किसके लिए, उस बालक के लिए आश्रयम प्रायच्छत, उस आश, उस बालक के लिए आश्रय मतलब रुकने के लिए जगह दे दी। अब देखिए क्या होता है, विचित्रा दैव गति, देव की गति मतलब भाग्य की गति बड़ी विचित्र है। तो क्या होता है, तस्यामेव रात्रौ तस्मिन् गृहे कश्चन चौरः गृहाभ्या गृहाभ्यंतरम प्रविष्टः।
हम्म।
तस्यामेव रात्रौ, उसी रात्रि में, है ना, उसी रात्रि में, जिस रात्रि में वो रुका वहाँ लड़का, क्या हुआ? तस्मिन गृहे, उसी गृह में कश्चन चोरः, कोई चोर गृहाभ्य अंतरम, घर के अंदर प्रविष्ट, प्रवेश हो गया। फिर क्या होता है? तत्र निह निहिताम मेकाम मंजूषाम आदाय पलायितः। तत्र, वहाँ पर, उस घर में, निहिताम उपस्थित, एकाम एक एक मंजूषाम मतलब पैसे की या धन का कोई वहाँ पे पिटारी होगी, वहाँ पर उस पिटारी को आदाय उठाकर ले जाकर, ले प्रत्यय प्यारे बच्चों इसमें, क्योंकि आ उपसर्ग आ गया है ना, तो उठाकर पलायिता चला गया।
हम्म।
अगर आप पलायिता शब्द देखेंगे तो ये त प्रत्यय है जो कि पास्ट टेंस जब किसी शब्द को बनाना होता है ना, गतः गया है ना, इस तरीके के शब्दों में प्रयोग होता है। तो पलायिता मतलब चला गया, तो अब चला ही गया, जाने को ही है बिल्कुल। चौरस्य पाद ध्वनिना, चोर के जो चोर है उसके पैरों की ध्वनि से, तृतीया विभक्ति, पाद ध्वनिना पैरों की ध्वनि से, प्रबुद्धो अतिथि, ये जो प्रबुद्ध अतिथि था ना, ये चौर शंकया तमन धावत, उसको चोर, ये इसको समझ में आ गया कि ये जो पैरों की ध्वनि आ रही है, ये पैरों की ध्वनि जो है वो कोई चोर ही हो सकता है, ये घर के लोग नहीं है। वो बड़ा प्रबुद्ध है, वो भागा और उसके बाद आगृह्णात, उसने उसको पकड़ लिया, उस चोर को पकड़ लिया। लेकिन देखिए और आगे का कमाल इस कहानी में क्या होगा कि जब पकड़ लिया तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो है अगृह्णाच, यहाँ पर अगृह्णात फिर है च, ऐसा समझेंगे जब संधि इसकी ओपन अप करेंगे। फिर है परम, फिर क्या होता है पर, तदानीम तदानीमेव किंचित विचित्रम अघटत, पर तब तभी एव जो है वो ही के लिए प्रयोग होता है, एव जो है वो अव्यय है। हमारे चैनल पर आपको अव्यय का अलग से वीडियो एक मिलेगा जिसमें कौन से कौन से अव्यय होते हैं, उनके क्या प्रयोग हैं, उस पर बड़ा अच्छा आपको सुनने के लिए वाचन मिल जाएगा, तो वो आप देखें। तदानीमेव तभी कुछ विचित्र घटता है। क्या विचित्र घटता है? चौरः एव उच्चैः क्रोशितम क्रोशितुम आरभत। तो उसने क्या किया, वो जो चोर ही एव, जो चोर था ना, खुद ही जो चोर था, उसने क्या किया, उच्चै जोर जोर से क्रोशितम आरभत, जोर जोर से उस चोर ने चिल्लाना शुरू कर दिया।
हम्म। ओके।
क्या कहता है? चोरो अयम, चोरो अयम, ये चोर है, ये चोर है। चोर कह रहा है ये चोर है, ये चोर है।
हम्म। हम्म।
किसको कह रहा है? उस लड़के को।
लड़के को, सामने वाले को। जी।
अब अब तस्य तारस्वरेण प्रबुद्धा ग्रामवासिनः स्वगृहात् निष्क्रम्य तत्र आगच्छन् वराकम अतिथिमेव चौरम मत्वा अभर्त्सयन।
हम्म।
क्या होता है कि तस्य तार स्वरेण, उसके तार मतलब खींचे हुए सुर, जोर से चिल्लाने के कारण उस प्रकार के स्वर से प्रबुद्धा ग्रामवासिन, जो ग्रामवासी है ना वो उठ गए और उठने के बाद स्वगृहात अपने घर से निष्क्रम्य बाहर निकले। तत्र आगच्छन, और वहां पर आकर, तत्र मतलब जिस जगह पे वो चीख चिल्लाना हो रहा था वहां पर आके, और उस अतिथि को ही, है ना, उस अतिथि को ही चोर मान के, चौरम मत्वा, उसको चोर मान के, मत्वा मतलब मान कर। अब देख लो बच्चों, यहाँ पर त्वा प्रत्यय का प्रयोग आपको दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पर उपसर्ग नहीं है, इसीलिए मत्वा।
हम्म।
और उस, उसको उसकी भर्त्सना करने लगे, उसकी बुराई करने लगे, बोला हाँ ये चोर है, चोर है, अरे मारो मारो, ऐसा करते हैं ना।
हम्म हम्म हम्म।
फिर आगे क्या होता है, यद्यपि ग्रामस्य आरक्षी एव चौरा आसीत, यद्यपि गांव का ये जो आरक्षी था ना, मतलब जिसको हम बोलते हैं वो चौकीदार, जो कॉलोनीज में होता है, घर है ना, वो ये जो आ, उसके लिए बोला गया, उसके लिए संस्कृत शब्द का प्रयोग किया गया है आरक्षी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
यद्यपि ग्रामस्य आरक्षी एव चौरा आसीत, ये जो गांव का आरक्षी है यही चोर है। तत्क्षणमेव रक्षा पुरुष, ये जो रक्षा पुरुष शब्द का प्रयोग किया गया है बच्चों, ये भी उसी के लिए प्रयोग किया गया। आरक्षी भी वही, रक्षा पुरुष भी वही, वही चोरी है। तम अतिथिम चोरो अयम इति प्रख्याप्य कारागृहे प्राक्षिपत। तब उसको ना रक्षा पुरुष ने, मतलब रक्षा पुरुष तम अतिथिम चोरो अयम इति, ऐसा समझ कर कि ये जो अतिथि है वो चोर है, तो रक्षा पुरुष मतलब जो पुलिस वाला है, उसने ये सोचकर कि ये अतिथि ही चोर है, उसको का, उसे खींच कर ले जाकर कारागृह में डाल दिया। अग्रिम दिने स आरक्षी चौर्याभियोगे तम न्यायालयम नीतवान। फिर क्या होता है, अगले दिन वह आरक्षी चौर्य अभियोग में उसने उस, वह और आरक्षी जो है ना वो चोरी के अभियोग में तम न्यायालयम नीतवान, उसको लेके जाया गया कहाँ पर, न्यायालय में। न्यायाधीशो बंकिम चंद्र उभाभ्याम पृथक पृथक विवरणम श्रुतवान। अब न्यायाधीश ने इनका जो चौकीदार थे इनका भी उन्होंने सुना, क्या सुना कि भाई क्या बात है, और जो वो अतिथि था उसकी भी बात सुनी।
हम्म।
सर्वम वृत्तम अवगत्य, सारी बात को जानकर सतम निर्दोषम अमन्यत, उनको ये समझ में आ गया कि ये जो अतिथि है वो क्या है, सर्वम वृत्तम अवगत्य, सारे वृत्त को, सारी घटना को, वृत्त मतलब घटना, अवगत्य मतलब जानकर, ल्यप प्रत्यय है अब उपसर्ग के कारण, जानकर स तम निर्दोषम अमन्यत, तो उसने तम, तम मतलब उस अतिथि को निर्दोष माना, आरक्षणम च दो, दोष भाजनम, और वो जो आरक्षणी था, चौकीदार था, उसको दोषी माना। लेकिन किंतु प्रमाण अभावात, प्रमाण के अभाव में स निर्णेतुम आ, ना अशक्नोत्। लेकिन प्रमाण के अभाव में, यहाँ पर संधि है, संधि बहुत जगह पर हुई, यहाँ पर आसान आसान संधियां हैं, किंतु प्रमाण अभावात ऐसा, तो प्रमाण के अभाव में स निर्णेतुम, निर्णय लेने के लिए तुमुन् प्रत्यय न अशक्नोत्, न अशक्नोत्, नहीं कर पाया। क्या नहीं कर पाया? कि भाई ये चोर है या नहीं है।
हम्म।
फिर क्या होता है आगे? ततौ असौ तौ अग्रिमे दिने उपस्थापितुम आदिष्टवान। तब क्या किया, इस ये जो न्यायाधीश था, उन्होंने अगले दिन, अग्रिमे दिने, तौ अग्रिमे दिने उपास उपस्थातुम, तुम अगले दिन आओ, ऐसा बोलकर ये आदेश दिया। आदिष्टवान, आदिष्टवान शब्द अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या है, तवतु प्रत्यय है, है ना। तो क्या आदेश दिया कि तुम दोनों ना अगले दिन आना। अन्येदयु तौ तौ न्यायालये स्व स्व पक्षम पुनः स्थापितवन्तौ। अन्य दिन ना तुम दोनों जो है ना वो अपने अपने, मतलब अगले दिन क्या होता है कि ये दोनों अपने अपने पक्षों को पुनः जो है ना स्थापित करते हैं। अब जब ये स्थापित कर देते हैं, कर रहे होते हैं ऐसे ही, उसी वक्त क्या होता है, तवैव कश्चित् तत्रत्य कर्मचारी समागत्य न्यवेदत।
हम्म।
उसी वक्त क्या होता है कि कश्चित कोई, तव एव, उसी समय कोई कर्मचारी जो है ना वहां पर आता है, इसी बीच में प्रकट होता है, मतलब प्रकट होता है, उपस्थित होता है, और समागत्य वहां आकर न्यवेदत, वो करता है, रिक्वेस्ट करता है कि भैया यत इतः क्रोशद्वया अंतराले, दो कोश की दूरी पर, यहाँ से, इतः मतलब यहाँ से, क्रोशद्वया अंतराले, दो कोश के अंतराल में, कश्चित जनः केनापि हतः, किसी जन ने किसी को मार दिया है। कश्चित जनः कोई जन, केनापि किसी को, अपि मतलब भी, हतः मतलब मार दिया है। यहाँ पर भी तव प्रत्यय है, वही तव प्रत्यय जो कि मैंने भी आपको बताया था भूतकाल के लिए प्रयोग किया जाता है, है ना। तस्य मृत शरीरम राजमार्गम निकषा वर्तते, उसका मरा हुआ जो शरीर है वो राजमार्ग के पास है। तो आदिश्यताम किम करणीयम इति, आदेश, आदेश दो आप, न्यायाधीश से कह रहे हैं कि किम करणीयम इति, क्या करें हमको आदेश दो। न्यायाधीशः आरक्षणम अभियुक्तम च तम शवम न्यायालये आनेष्टुम आदिष्टवान। तो न्यायाधीश ने क्या किया, एक वो आरक्षण है वो और जो अभियुक्त है वो, इन दोनों को कहा, क्या कहा कि शवम जो शव है उसको न्यायालये, न्यायालय में आने तुम आदिष्टवान, उसको लेकर आओ आप।
अब दोनों तो तैयार हो गए। अब उनमें से एक था लड़का बेचारा, है ना, जिसमें ताकत नहीं, और दूसरा वो भरपल्ला एकदम मजबूत सा चौकीदार।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अब उनको कहा कि भाई वो जो जहाँ पे वो शव पड़ा हुआ है, तुम दोनों जाओ, शव को लेके आओ, न्यायाधीश ने कहा, और तब मैं जाके तुम्हारी बात सुनूंगा और तब जाके मैं बताऊंगा कि कौन दोषी है कौन नहीं है।
उठा लो जी। हम्म। हम्म।
तो आगे देखिए क्या होता है। आ, आपको आपको इंटरेस्ट आ रहा है कि
मैम मुझे बहुत इंटरेस्ट आ रहा है और मैं ये सोच रही हूँ कि इसके आगे क्या होने वाला है।
हाँ, आई होप बच्चों को भी ऐसे ही मजा आ रहा होगा और संस्कृत भाषा को भी वो एक एक शब्द को समझने का प्रयास भी कर रहे होंगे।
<laughs> जी। हम्म।
तो देखते हैं आगे और क्या हो रहा है। तो कहते हैं आदेशम प्राप्य, अगर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो उसमें लिखा हुआ है आदेशम प्राप्य उभौ प्राचलताम। ऐसा आदेश प्राप्त कर कर उभौ, ये दोनों जो है ना, उसके लिए उभौ शब्द का प्रयोग है, ये दोनों हैं इसीलिए प्राचलताम, दोनों दोनों चलने लगते हैं, जाने लगते हैं। फिर क्या होता है, तत्र उपेत्य, तत्र मतलब वहां पर, उपेत्य मतलब पहुंचकर, वहां पहुंचकर, यहाँ पर भी आप देखेंगे तो संधि कर दी है, तत्र जमा ऊ था, ओ नहीं था, तो वो अ और ऊ मिलकर ओ कर दिया। तत्रोपेत्य काष्ठ पटले, जो लकड़ी का जो पटल पर निहितम, एक जो लकड़ी के फट्टे पर निहितम मतलब धरा हुआ, रखा हुआ, पटा पटा पटाच्छादितम, और कपड़े से आच्छादित ढका हुआ, देहम, ऐसी देह रखी थी, उस देहम देह को स्कंदेन वहंतौ, कंधे पर, दोनों लोग कंधे पे वहंतौ मतलब उठाए हुए न्यायाधिकरणम प्रति प्रस्थितौ, न्यायालय जो है ना उसके लिए उसकी उसकी तरफ चलने लगे। अब आरक्षी जो था है ना, वो तो सुप, सुपुष्ट देह आसीत, उसकी तो जो देह थी वो कैसी थी, सुपुष्ट थी, भरी मजबूत। अभियुक्तश्च, और जो अभियुक्त, जो लड़का जो अभियुक्त है वो कैसा है, अभियुक्त हो जाएगा, अभियुक्त च, यहाँ पर विसर्ग संधि है, अभियुक्तश्च अतीव कृशकाय, बड़ा कमजोर सा था, कृशकाय मतलब कमजोर सा। भारवतः शवस्य स्कंदेन वहनम तत्कृते दुष्करम आसीत, और उसके लिए ना ये जो शव है इसको अपने कंधे पर उठाकर चलना बड़ा मुश्किल हो रहा था, है ना।
हम्म।
सब भार वेदनाएं क्रंदति स्म, वो भार की वेदना से रोने लगा, दर्द हो रहा है भाई उसे। तस्य क्रंदनम निशम्य मुदितम आरक्षी तमुवाच, तो इसके क्रंदन, इसके रोने को सुनकर ये जो प्रसन्न आरक्षी है, ये जो चौकीदार है, ये कहता है, क्या कहता है, रे दुष्ट, ओ ओ दुष्ट, तस्मिन् दिने त्वया अहम चोरिताया मंजूषाया ग्रहणात् वारितः, वारितः मतलब रोका, तस्मिन् दिने उस दिन तुमने मुझे मंजूषा, जो धन का जो पेटी थी ना, उसको ले जाने से रोका था ना, इदानिम अब, निज कृत्यस्य, अपने जो कृत्य हैं, अब तुम्हारे जो कर्म हैं, फलम भुंक्ष्व, अपने जो कर्म है उनके फल भोगो। तूने उस दिन मेरे को रोका था ना चोरी करने से, ले अब ले ले मजे, ऐसा करके उसको टॉन्ट मारी।
जी।
फिर क्या हुआ, अस्मिन चौर्य अभियोगे त्वं वर्षत्रयस्य कारादंडम लप्यस्य। कहते हैं ये जो चोरी का जो अभियोग लगा है ना, ये तुमको तीन साल का कारादंड प्राप्त होगा।
हम्म।
इति प्रोच्य उच्चै अहसत, ऐसा बोलकर बहुत जोर जोर से हंसने लगा।
हम्म।
यथा कथंचित उभौ शवमानीय एकस्मिन् चत्वरे स्थापितवन्तौ। या कैसे जैसे शव को लेकर एक एक चबूतरे पर उन्होंने शव को रख दिया।
जी।
ग्रहणात् वारितः, फिर क्या कहते हैं कि जब चत्वरे चत्वारे पे रख दिया और उसके बाद क्या होता है, ग्रहणात् वारितः अतः निज कृत्यस्य फलम भुंक्ष्व, ऐसा ये यहाँ पर कुछ डबल वो हो गया है। तो जब उनको ये पता चलता है कि इस तरीके की स्थिति हो गई है, तो वो बोल, तो जब बात कर ही रहे होते हैं इतने में क्या होता है कि ये बीच में खड़ा हो जाता है। क्या खड़ा हो जाता है, ये जो शव है, और ये शव क्योंकि हम पे कम समय है इसीलिए मैं इसे बहुत बच्चों के सामने कम से कम भाव रखने की सोच रही हूँ।
शव। जी। हम्म।
तो जैसे ही ये कहते हैं अच्छा अब तुम अपना अपना पक्ष सुनाओ, तो वो अपना अपना पक्ष सुनाते हैं।
हम्म।
और जैसे ही अपना पक्ष सुनाते हैं तो इतने में ये जो लाश है ये खड़ी हो जाती है और ये कहती है कि भाई मैं आपके सामने सच्ची बात बताता हूँ, इसने जो जो जैसा कहा मैं वैसे ही आपके सामने कह रहा हूँ कि इसी ने काम ऐसे ऐसे बोला, तो वो सारी रिपीट कर देता है और उससे उसके पास प्रमाण जो है जज के पास आ जाता है और वो ये निर्धारित कर पाता है कि चोरी कौन है।
खड़ी हो जाती है, जी। हम्म। हम्म। हो जाता है, जी। हम्म। किसने चोरी की?
इसीलिए कहा भी गया है कि दुष्कराणि अपि कर्माणि मति वैभवशालिनः नीति युक्तिम समालंब्य लीला एव प्रकुर्वते।
हम्म।
कहते हैं कि ये जो बहुत ही बुद्धि के विद्वान लोग होते हैं ना, बहुत अच्छी बुद्धि वाले लोग होते हैं, इन जो वैभवमतिशाली लोग होते हैं, वो अपनी वैभव की जो बुद्धि है उससे मुश्किल से मुश्किल काम जो होते होते हैं ना, दुष्कर काम भी हैं, उनको भी सिद्ध कर लेते हैं।
हम्म।
तो इस प्रकार से ये पाठ जो है वो यहाँ पर हालांकि खत्म तो नहीं हुआ, लास्ट का एक पैराग्राफ और बेहतर तरीके से बात की जा सकती थी, पर बिल्कुल समय।
जी। हम्म। स-, समय की कमी है हमारे पास। मुझे लगता है कि हमारे जितने भी दर्शक और बच्चे हमारे साथ रहे उन्हें ये कहानी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। मैम आपने इतने अच्छे से ये पूरी कहानी विस्तार से बताई और संस्कृत का ज्ञान भी उन्हें हुआ होगा, इस भाषा का ज्ञान भी हुआ होगा, काफ़ी बातें आपको व्याकरण के हिसाब से समझ में आई होंगी। और जैसे कि आपको बताया, पर लेकिन जाते जाते मैम हम बहुत ही संक्षेप में आपसे इस कहानी के जो सीख है, जो संदेश है, वो जानना चाहेंगे मैम।
देखिए पहली सीख तो सीख तो हमने खूब डिस्कस कर ली कि रात में भैया मत निकलिए।
जी। हाँ जी।
दूसरी कि कोई भी काम अच्छा, अगर आपके पास दिमाग है, अगर आपकी बुद्धि में शक्ति है, तो कोई भी काम दुष्कर नहीं है।
हम्म।
उसके लिए एविडेंस नहीं भी है तभी भी आप, जैसे उस न्यायाधीश ने बिना एविडेंस के भी एविडेंस बनाकर काम कर लिया, तो इस कहानी के अंदर जो बुद्धि है उस उसके बारे में बताया गया है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और अच्छी पढ़ाई लिखाई से निसंदेह बुद्धि जो है वो वैभवशालिनी होती ही है।
हम्म।
तो ये ये इस इस पाठ का संदेश है।
तो यानी कि ज्ञान आपको लेते रहना चाहिए और जब आप इस एक स्टेज पर पहुंच जाएंगे तो देखेंगे कि जितने भी मुश्किल परिस्थितियां हैं वो कितने आसानी से आप उसे सॉल्व कर पा रहे हैं जितनी भी मुश्किल हालात हैं, जैसे इस कहानी में हुआ। और जो साक्षी है जिसके बारे में ये शीर्षक है, जो विचित्र साक्षी है, वो आपको पता चला होगा कौन है।
जी।
और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पाठ पसंद आया होगा। मैम हमें ये समाप्त करना पड़ेगा सत्र यहाँ पर, लेकिन
जी जी विचित्र, I am sorry मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, विचित्र साक्षी वो शब्द जो है वो है जो बच्चे नहीं समझे हो तो उनके लिए।
जी जी जी, तो उस शव के लिए, क्योंकि वही एक तरीका था जिससे पता चलता है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है, और इस कठिन परिस्थिति से बाहर निकालने के लिए वो शव का सहारा लिया गया और वो एक विचित्र साक्षी बना।
जी
और संगीता मैम, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे।
धन्यवाद, धन्यवाद।
Thank you so very much. आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से पूरा पाठ हमारे सभी दर्शकों और विद्यार्थियों तक पहुंचाया। यहाँ पर अपने सभी देखने वालों को हम ये कहेंगे कि ये सत्र हम यहाँ पर समाप्त कर रहे हैं, लेकिन आपको बता दें कि एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि टेंथ स्टैंडर्ड के साइंस के स्टूडेंट्स के लिए है, जिसमें हम बात करने वाले हैं आर एनवायरनमेंट, अपने पर्यावरण पे बात करेंगे। आप उसके बारे में अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं, हमारे साथ बने रह सकते हैं। अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति। नमस्कार।